आवाज़ आ रही है मेरी?
जी सर।
Yes sir.
और स्क्रीन भी दिख रही है?
जी सर।
चलिए, good morning all of you. आज की क्लास शुरू करते हैं ज्ञान योग साधना के चरण और Sadhan Chatushtay, जो कि बीपीटी सेकेंड ईयर और बीएससी फर्स्ट ईयर दोनों के कोर्स से संबंधित है। दोनों के सिलेबस में है ज्ञान योग और Sadhan Chatushtay. इससे संबंधित इसके पहले एक लेक्चर हो चुका है, क्लास हो चुकी है ज्ञान योग के नाम से, इंट्रोडक्शन ऑफ ज्ञान योग या ज्ञान योग, जिसमें हमने ये जाना था कि ज्ञान योग क्या है और ज्ञान योग की परंपरा में जिस तत्व का ज्ञान होता है या जो लक्ष्य है, जो ज्ञान की अवस्था है या जो योग की अवस्था है या जो जीवन का मुख्य और अंतिम लक्ष्य है, वो क्या है, उसका हमने इंट्रोडक्शन देखा था। वो है ब्रह्म का ज्ञान, क्योंकि ज्ञान योग परंपरा में तत्व एकमात्र ब्रह्म ही है और ब्रह्म का अनुभूति के स्तर पर ज्ञान हो जाना ही तत्व ज्ञान या ज्ञान योग का चरमोत्कर्ष या योग की अवस्था या जीवन का लक्ष्य है। तो उस एक साथ एकमात्र सत्ता का ज्ञान जो ब्रह्म है, जो अद्वैत है और जो विविध रूपों में हमें माया के कारण दिखाई पड़ता है, जबकि वह एकमात्र सत्ता है। यह एक संक्षिप्त सा परिचय है जिसको हम लोगों ने इसके पहले की क्लास में पढ़ लिया था। अब उस अवस्था को प्राप्त कैसे किया जाए, उस अवस्था को प्राप्त करने के साधन क्या हैं, उसकी चर्चा हमें यहाँ पर करनी है। एक बार जो मैं जब योग की बात आती है तो अक्सर रिपीट करता हूँ, आज फिर रिपीट कर रहा हूँ। योग जिस अवस्था को कहा जाता है वह अवस्था तत्व ज्ञान की अवस्था कहलाती है। लेकिन यह तत्व क्या है, इस प्रश्न के उत्तर में हर संप्रदाय का, हर स्कूल का अपना अलग-अलग मत है। कोई कहता है तत्व एक है, कोई कहता है तत्व दो है, कोई कहता है एकमात्र तत्व है और वह तत्व है ब्रह्म, तो कोई कहता नहीं दो तत्व हैं, प्रकृति और पुरुष, उनसे सृष्टि का निर्माण हुआ है और वही दो तत्व हैं। उन दो के अतिरिक्त जो देखता है, जो समझता है, वो अज्ञान की अवस्था में है। उन दो तत्वों का ज्ञान हो जाए, दोनों तत्वों के भेद का ज्ञान हो जाए तो यो ज्ञान की अवस्था है, वही योग की अवस्था है। तो इस तरह के अलग-अलग मैंने यहाँ जो दो उदाहरण दिए, ज्ञान का, योग का और एक सांख्य और योग के अनुसार, दो का उदाहरण देकर के इस बात को समझाने का प्रयास किया।
तो इसी तरह से अलग-अलग स्कूल्स में अलग-अलग इस विषय को लेकर के अपने थॉट्स हैं कि तत्व क्या है, व्हाट इज़ तत्व, इस बात को लेकर अलग-अलग थॉट्स हैं। और फिर उस तत्व के ज्ञान की प्राप्ति कैसे हो, उसे कैसे रियलाइज किया जाए, अनुभव के लेवल पे उसका ज्ञान कैसे हो, इसके जो साधन बताए गए हैं वो भी अलग-अलग हैं सबके, लेकिन उनका अनुसरण करके, उनका पालन करके, उनको अपना करके हम उस तत्व ज्ञान रूपी अवस्था को प्राप्त करते हैं। तो वो हम अलग-अलग स्कूल को इसीलिए पढ़ते हैं कि अलग-अलग स्कूल को पढ़ने से ही हमें पता चलता है कि भाई इस स्कूल का योग के संदर्भ में क्या थॉट्स है, क्या आइडिया है, और उस थॉट्स को प्राप्त करने का या उस अचीवमेंट को प्राप्त करने का साधन क्या है, रास्ता क्या है, तरीका क्या है, यह हम अलग-अलग स्कूल्स में पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हम अब ज्ञान योग में क्या पढ़ेंगे? ज्ञान योग में पढ़ेंगे कि ज्ञान योग के अनुसार योग क्या है। तो ज्ञान योग के अनुसार तत्व क्या है? ब्रह्म। तो ब्रह्म का ज्ञान क्या होगा? योग की अवस्था। ब्रह्म का ज्ञान क्या होगा? तत्व ज्ञान। ब्रह्म का ज्ञान क्या होगा? जीवन का लक्ष्य। जब तक ब्रह्म का ज्ञान नहीं होगा तब तक जन्म और मृत्यु की यह प्रक्रिया चलती रहेगी। ये ज्ञान योग के अनुसार हो गया। तो अब ये हम चूंकि पढ़ चुके हैं, इसके पहले पढ़ भी चुके हैं। अब आज हम पढ़ेंगे कि इस प्रक्रिया में, इस ज्ञान योग की प्रक्रिया में ज्ञान योग की अवस्था को प्राप्त करने का तरीका क्या है, उसके साधन क्या है। अच्छा, किसी भी स्कूल के जो साधन होते हैं उनको भी योग कहा जाता है और उस अवस्था को भी योग कहा जाता है जो तत्व ज्ञान की अवस्था है। तो तत्व ज्ञान की अवस्था की चर्चा अब इसमें पहले वाले लेक्चर में की जा चुकी है ज्ञान योग के उसमें। ये भाई अगर पूरी क्लास आप जुड़ते रहोगे तो कैसे हम पढ़ा पाएंगे? खिट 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 पिट उसी में पूरी क्लास में होता रहेगा, बस अब इसके बाद किसी की एंट्री नहीं होगी। तो अब हम देखते हैं ज्ञान योग के दूसरे लेक्चर में कि ज्ञान योग की अवस्था को प्राप्त करने के साधन क्या हैं, कौन-कौन से उसके तरीके हैं। इसी को Sadhan Chatushtay कहा गया है। Sadhan Chatushtay उसका जो पहला पहला पार्ट है उसके अंतर्गत आते हैं। ये देख रहे हैं हम ज्ञान साधना के चरण, दो चरण हैं। एक है जिसे हम बहिर-, बहिरंग साधन कहते हैं, दूसरा है जिसे अंतरंग। बहिरंग मीन्स एक्सटर्नल साधन और अंतरंग मीन्स इंटरनल साधन। बहिरंग साधन के चार भाग हैं, विवेक, वैराग्य, षट संपत्ति और मुमुक्ष।
और अंतरंग योग के तीन साधन हैं, श्रवण, मनन और चिंतन। अंतरंग योग और बहिरंग योग दोनों साधना के चरण हैं। चरण जैसे स्टेप्स, जैसे सीढ़ी नहीं होती है तो सीढ़ी पे हम स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। ऐसा थोड़े होता है कि जब जिस पे चाहे उस पे हम पैर रख दें। No, it is not possible. कैसे होगा? आप पहले पहली सीढ़ी पे पैर रखेंगे, फिर दूसरी, फिर तीसरी पे, फिर चौथी पे, और आप अपने मंजिल तक या उसके टॉप पर ऐसे वन बाय वन करते हुए आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं। तो ठीक इसी तरह से पहले बहिरंग फिर अंतरंग, और बहिरंग के चार साधन हैं, इन्हीं को Sadhan Chatushtay भी कहते हैं, विवेक, वैराग्य, षट संपत्ति और मुमुक्ष। और अंतरंग के अंतर आएंगे श्रवण, मनन और निधिध्यासन। अब इनको देखते हैं एक एक करके। ये कुछ भाई बंधु लोग आ गए हैं, ये खिट खिट करके डिस्टर्ब करते रहेंगे। तो <clears throat> अब एक एक करके देखते हैं कि ये बहिरंग योग के जो हैं चार, इनका क्या है मीनिंग और ये हमारे साधना में कैसे एक स्टेप के रूप में आते हैं। तो बहिरंग योग के चार साधन, विवेक, वैराग्य, षट संपत्ति और मुमुक्ष। तो वैराग्य और विवेक को इस स्लाइड में हम देखते हैं कि विवेक क्या है। विवेक का सूत्र दिया गया है और जिसका अर्थ है नित्य वस्तु शाश्वत एकमात्र ब्रह्म ही है। ब्रह्म के अतिरिक्त समस्त जगत अनित्य नाशवान है। यह विवेचन दृष्टि ब्रह्म कहलाती है। यह विवेचन दृष्टि विवेक कहलाती है। सॉरी, यहाँ पर विवेचन दृष्टि विवेक कहलाती है। तो विवेक का अर्थ क्या है कि सर्वत्र एकमात्र सत्ता का ही ज्ञान होना और विवेक के द्वारा उसको अनुभव करना। तो जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ज्ञान योग का, जिसका मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ, इसके पूर्व लेक्चर में भी कर चुका हूँ, कि ज्ञान योग का एक ही बात मानना है कि शाश्वत सत्ता एकमात्र है। शाश्वत उसी को कहते हैं जो नित्य होता है, जो तत्व होता है वो शाश्वत होता है। शाश्वत मीन्स उसका अस्तित्व सदैव बना रहता है, वह नाशवान जो है वो नहीं होता है। वह क्या होता है? वह अनित्य नहीं होता, वो नाशवान नहीं होता। वो क्या होता है? वो नित्य होता है। नित्य माने सदैव रहने वाला, सदैव एग्जिस्ट। नित्य का मतलब होता है एग्जिस्ट करना। तो वो सदैव एग्जिस्ट रहता है, वो कभी उसका अस्तित्व नष्ट नहीं हो सकता।
उसको हम बोलते हैं नित्य। ये नित्य दर्शन की भाषा है, योग की भाषा है। तो जो नित्य होगा वही तत्व होगा, वही शाश्वत होगा और उसी का ज्ञान ही तत्व ज्ञान कहलाएगा और उसी का ज्ञान ही योग की अवस्था कहलाएगी और उसका ज्ञान ही जीवन का लक्ष्य है। तो ज्ञान योग का मानना है कि एकमात्र एक सत्ता है और उस सत्ता का नाम है ब्रह्म। वही एकमात्र नित्य है, वही एकमात्र शाश्वत है। उसके अतिरिक्त यानी उस ब्रह्म के अतिरिक्त जितना कुछ है वो सब क्या है? वो सब मिथ्या है। ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, ये ज्ञान योग का प्रमुख स्टेटमेंट है जगत को लेकर के। तो ये जगत क्या है? अनित्य है, नाशवान है। अगर बुद्धि में यह दृष्टि आ जाए, बुद्धि में यह दृष्टि डेवलप हो जाए कि एकमात्र ब्रह्म ही की का ही अस्तित्व है, ब्रह्म की ही सत्ता है, उसके अतिरिक्त यह जगत अनित्य है, नाशवान है, तो यही दृष्टि, यही विवेक कहलाती है। विवेचन की यह दृष्टि ही विवेक कहलाती है। तो यहाँ ये विवेक का मीनिंग हुआ। अब दूसरा वैराग्य। What is वैराग्य? वैराग्य को यहाँ देखिए परिभाषित किया गया है, ई स्वर्ग भोगेशु इच्छा अराहित्यम, यानी कि चाहे इस लौकिक जगत की बात हो और चाहे स्वर्ग लोक की बात हो, सभी भोगों के प्रति इच्छा का अभाव रहना ही वैराग्य है। यानी कि किसी भी प्रकार की, चाहे ये लौकिक इस इस लोक का, इस लोक का चाहे भोग हो और चाहे स्वर्गलोक का भोग हो, सभी भोगों के प्रति, भोग के प्रति इच्छा का अभाव, भोग की इच्छा ना होना, तो भोग की इच्छा ना होना ही क्या है? वैराग्य। यह है वैराग्य की डेफिनेशन यहाँ बताई गई। यह समझ में आ रहा है। भोग जो होता है वो इंद्रिय जनित होता है। जितनी भी आपकी इंद्रिय अनुभूतियां होती हैं और उस अनुभूतियों को हम, उन अनुभूतियों से अपने आप को हम जितना तगड़ा कनेक्ट करते जाते हैं, जितना तगड़ा रिश्ता बनाते जाते हैं, उतना ही तगड़ा क्या हो जाता है, भोग का लेवल कहलाता है। और भोग जितना तगड़ा होगा, जितना वह प्रबल होगा, जितना प्रभावी होगा, उतना ज़्यादा हम योग से दूर होंगे। भोग और योग दोनों का अपोजिट रास्ता है। एक पॉइंट है भोग और दूसरा पॉइंट है योग, और हम लोग सेंटर पॉइंट में हैं। Centre point in the sense कि सेंटर पॉइंट मीन्स ये नहीं कि दोनों के मध्य में है। सेंटर पॉइंट का मतलब कि हाँ कुछ दूर तो चले ही, लेकिन भोग की पास ज़्यादा है और योग से काफ़ी दूर है। तो हम एक की ओर जब बढ़ेंगे तो किसी भी एक का डिस्टेंस जब कम होगा तो दूसरे का डिस्टेंस बढ़ेगा। ये बहुत ही बेसिक फंडामेंटल बात है। यानी कि अगर हमारी प्रवृत्ति भोग की ओर बढ़ेगी तो योग से डिस्टेंस बढ़ेगा और योग की ओर बढ़ेगी तो भोग का डिस्टेंस बढ़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पर वैराग्य को दूसरा साधन माना गया है और ये कहा गया है चाहे भोग ऐश्वर्य इस लोक के हों, ई हैं, इस लोक के हों, इस लोक मतलब ये जो संसारिक लोक जिसमें हम लोग जी रहे हैं, जो हमारा ये इस लोक में रहने का जो जीवन है, और चाहे स्वर्ग का सुख हो, किसी भी प्रकार के सुखों को उनके प्रति भोग की प्रवृत्ति ना होना। क्यों ना होना? क्योंकि ये दिमाग में ठीक से बैठ जाना कि इनका जो भोग है वह अस्थाई है, वह क्षणभंगुर है, उसमें स्टेबिलिटी नहीं है, उसमें स्थिरता नहीं है। तो जिस भी चीज़ में स्थिरता नहीं होती है उसके प्रति हमें उस, उसका हमें परित्याग कर देना चाहिए। तो स्थिरता एक ही मात्र है तत्व में है, क्योंकि जो नित्य तत्व होगा स्थिरता उसी में होगी, और वह नित्य तत्व क्या है? वह ब्रह्म ही एकमात्र नित्य तत्व है, बाकी सब अनित्य है। तो इसलिए किसी भी प्रकार के भोग की प्रवृत्ति न होना, भोग के की इच्छा न होना, भोग के प्रति वैराग्य होना, यही जो है वो वैराग्य है। वैराग्य और इसका उल्टा होता है राग, राग और वैराग्य। राग माने अटैचमेंट और वैराग माने उस अटैचमेंट से दूर होना, डिटैचमेंट, डिटैचमेंट। ये वैराग्य का अर्थ हो गया। अब षट संपत्ति देखते हैं अगली स्लाइड में, व्हाट इज़ षट संपत्ति। तो षट संपत्ति के अंतर्गत छह चीजें आती हैं। ये छह, इसी षट माने होता है छह, और संपत्ति माने प्रॉपर्टी, संपत्ति उसी को कहते हैं। अब वो बात अलग है कि आध्यात्मिक जगत की प्रॉपर्टी कुछ और होती है, भौतिक जगत की प्रॉपर्टी कुछ और होती है। तो ये आध्यात्मिक जगत की या ये ज्ञान योग मार्ग की जो प्रॉपर्टी है उसी को षट संपत्ति कहा गया है, और वो क्या है ये बात इसमें हमें देखना है। षट संपत्ति के अंतर्गत हमें ये देखना है। तो इसमें है शम, दम, उपरत, तितीक्षा, श्रद्धा और समाधान। ये छह चीजें हैं, इन्हीं को बोलते हैं षट संपत्ति। एक एक करके देखते हैं। सम क्या है? समो नाम आंतरिंद्रिय निग्रह, यानी कि जो उभय इंद्रिय मन का निग्रह कर लेना ही सम है, क्योंकि मन के निग्रह से ही शरीर की इंद्रियों का निग्रह संभव है। तो यहाँ पर मन को निग्रह करने की बात कही। निग्रह मतलब होता है उसके विषयों से उसको हटा लेना। अब देखिए थोड़ा मन को समझिए। ज्ञानेंद्रियाँ क्या होती हैं? ज्ञानेंद्रियाँ विषयों की ओर भागती हैं। ज्ञानेंद्रियाँ कितनी हैं? पाँच हैं, जिनसे हमें ज्ञान होता है। जैसे कि आँख से हम देखते हैं तो जो चीज़ अच्छा लगता है आँख उधर ही भागती है। आँख की जो चक्षु इंद्रिय है उधर ही भागती है और मन को भी अपने साथ उधर ही ले जाती है। कान क्या है? स्रोत इंद्रिय है, इससे हम सुनते हैं तो इसको जो अच्छा लगता है मन को उधर ले जाता है, जिसमें इस, इसको रुचि आने लगी। तो इसी तरह से ये पाँच ज्ञानेंद्रियाँ होती। उभय इंद्रिय कौन है? मन है। उभय इंद्रिय क्यों कहे हैं? क्योंकि यह इंद्रिय के अंतर्गत भी आती है और यह अंतःकरण के अंतर भी आती है, ये दोनों में, इसीलिए इसे उभय इंद्रिय कहें। इसीलिए इसको छठी इंद्रिय भी कहते हैं, इसीलिए इसको ग्यारहवीं इंद्रिय भी कहते हैं। जब हम कर्मेंद्रियों को भी इसी में काउंट करेंगे तो ग्यारहवीं इंद्रिय हो जाएगी, और जब ज्ञान इंद्रियों की ही हम चर्चा करेंगे तो उसमें ये छठी इंद्रिय हो जाएगी। तो हम इसको इसीलिए उभय इंद्रिय कहते हैं। तो इसमें क्या करना है कि सम का अर्थ है इंद्रिय को मन, मन रूपी इंद्रिय को निग्रह कर लेना। अगर मन इन पंच ज्ञानेंद्रियों का साथ छोड़ दे, उनसे वापस आ जाए, तो यह इंद्रियाँ अर्थहीन हो जाएँगी या इंद्रियाँ क्रियाहीन हो जाएँगी। इन इंद्रियों का कोई काम नहीं होगा। अब ये आपको मैं एक उदाहरण से समझाता हूँ तो समझ में आ जाएगी। जैसे मान लीजिए हम कोई चीज़ जब ग्रहण करते हैं तो उसका टेस्ट में मिलता है ना, हम टेस्ट से जुड़ते हैं, और उसको कराता कौन है? स्वाद इंद्रिय कराती है, जीवा, और उससे हमें स्वाद मिलता है। रसगुल्ला मीठा है, इमली खट्टी है, संतरा कुछ खट्टा और कुछ मीठा है, मिठाई मीठी है, मिर्च कड़वी है, तो उसका हम टेस्ट लेते हैं और हमें उसका ज्ञान होता है। इसी प्रकार हमें सुनाई पड़ता है, हम सुनते हैं। इन सब में मन का जुड़े रहना जरूरी है। अब आप बताइए, अगर आप कोई चीज़ खा रहे हो और उस खाने के बाद आपको मान लीजिए एक, एक पीस मीठा दिया गया खाने के लिए, लेकिन आपने उस मीठे को स्वभाववश, क्योंकि खाने की आदत इतनी बार किया है कि हाथ अपने आप चीज़ को उठाता है और मुँह में ले जाता है, उस समय हम कुछ देख रहे हो, कुछ सुन रहे हो, तो उससे हमारा काम थोड़े बाधित होता है, हमें ध्यान थोड़े रखना पड़ता है। लेकिन अगर किसी दूसरे को खिलाना हो तो बहुत ध्यान रखना पड़ता है, उसके बाद भी कुछ इधर उधर गिरी जाता है, क्योंकि उसका हमें अभ्यास नहीं है। तो अगर आपने मीठे का पीस उठा के मुंह में रखा, लेकिन उठाने के पहले से लेकर पूरे खाने की प्रक्रिया तक आप किसी विषय के बारे में सोचते रहे और बीच में एक बार भी मन आपका उस प्रक्रिया पर नहीं आया कि I am having sweet, I had sweet, इधर आया ही नहीं, और आपको बिल्कुल इस चीज़ का आभास नहीं हुआ, आपको मीठे के मिठास का आभास होगा? बिल्कुल नहीं होगा, किसी कीमत पे नहीं हो सकता। अगर उस पूरी प्रक्रिया में आपका मन कहीं अलग लगा रहा, इसी तरह से और दूसरी चीज़ें, किसी भी इंद्रिय का आप ज्ञान कर रहे हो, और कुछ तो ऐसे कार्य हैं जो बहुत प्रबल प्रभाव डालते हैं, बहुत प्रबल प्रभाव डालते हैं। इसके पहले मेडिटेशन के लेक्चर में मैंने इस बात को दूसरी तरीके से या दूसरे परिप्रेक्ष्य में बताया था। कुछ ऐसे कार्य हैं जो बहुत प्रबल प्रभाव डालते हैं हमारे चेतना पर, हमारे एक्सपीरियंस के लेवल पर, लेकिन वह पूरी तरह से हमारे विचारों पर निर्भर है। हम अगर अपने मन को कहीं अलग केंद्रित कर लें, वह कार्य किसी कीमत पे संपादित हो ही नहीं सकता। तो इस पूरे कॉन्सेप्ट से जो बताने का प्रयास किया गया है ज्ञान योग की परंपरा में, वो ये बताने का प्रयास किया गया है कि आपका जो मन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर इसको इंद्रियों के साथ जो इसका तालमेल है, शरीर की इंद्रियों के साथ जो इसका रिश्ता है, जो कनेक्टिविटी है, जो दोस्ती है, वहाँ से उसको हटा लिया जाए तो मन के निग्रह से ही शरीर की इंद्रियों का निग्रह संभव है। क्योंकि उद्देश्य है हमें शरीर की इंद्रियों को निग्रह करना, तो बिना मन को वहाँ से वापस लिए शरीर की इंद्रियाँ अपना कार्य करना बंद नहीं कर सकती। तो अगर सीधे मन से उनको डिस्कनेक्ट कर दिया जाए, बस वो क्रियाशील होते हुए भी उस क्रियाशीलता का, उस कर, उस कार्य का कोई मतलब नहीं रह जाता है। यही ज्ञान योग का सिद्धांत है। इसी को सम कहा गया है। दम, चक्षुराद इंद्रियों को उनको विषयों से हटा लेना। अब अगर वो सम हो जाएगा तो दम भी उसी का पार्ट हो जाएगा। तो दम में क्या है? इंद्रियों को उनको विषयों से हटा लेना। जैसे हर इंद्रिय है उसका अपना विषय है, हर एक इंद्रिय का एक ही विषय है, दूसरा विषय नहीं है। वो अपने विषय से का ज्ञान ही कराता है। कान का काम सुनना तो केवल वो सुनेगा, कान देख कर नहीं बता सकता है कि सामने जो चीज़ है वो लाल है कि पीली है, यह केवल आँख बता सकती है। और आँख सुन नहीं सकती, वो नहीं बता सकती कि आँख से देख के आप नहीं बता सकते कोई किसको आवाज़ दे रहा है या क्या कह रहा है, सबके काम बटे हुए हैं। तो इनको अगर उनके विषयों से हटा लिया जाए तो इसको बोलते हैं दम। दम मीन्स इंद्रियों को उनके विषयों से वापस ले लेना, हटा लेना। और सम, सम मीन्स मन को विषयों, मन को ज्ञानेंद्रियों से वापस हटा लेना, ज्ञानेंद्रियों और मन के बीच के संबंध को समाप्त कर देना, संबंध, संबंध को तोड़ देना। उपरत, उपरत किसको कहते हैं? उपरत का अर्थ है विरत हो जाना, अर्थात जगत की वस्तुओं में आसक्ति न होना। तो ये उपरत जो है वो विरत मीन्स वही वैराग्य का ही एक रूप है। तो जो सांसारिक वस्तुएँ हैं उनके प्रति अनासक्ति हो जाना। जगत में हमारा वस्तुओं के प्रति क्या होता है? आसक्ति होती है। तो आसक्ति को हम अना, आसक्ति का उल्टा क्या होगा? अनासक्ति, या आसक्ति का ना होना। आसक्ति का मतलब अटैचमेंट ही है, राग ही है। तो उपरत का अर्थ है सांसारिक भोग विलास की जो वस्तुएँ हैं, जगत की जो वस्तुएँ हैं, और उन वस्तुओं से हमारी संलिप्तता है, उनके बिना हम रह नहीं पाते, उनको बार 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 एक प्रबल भोगने की इच्छा जो बार बार हमें एक तरह से नचाती रहती है, इस तरह से एक डिस्टर्ब करती रहती है, उस में आसक्ति न होना उपरत कहलाता है। तितिक्षा तितिक्षा का मतलब होता है कि जो वातावरणीय कष्ट हैं, उन कष्टों को सहने की सामर्थ्य होना। और सामर्थ्य कैसे होना? विचलित होते भी हुआ, विचलित होते हुए। जैसे शीत है, उष्ण है, और संसार के कौन से वातावरणीय हैं, सुख है, दुख है, मान है, अपमान है। किसी ने बहुत तारीफ कर दी, कि किसी ने थोड़ा सा कुछ कह दिया, अपमानित कर दिया कहीं कहीं किसी घटना से सुख मिला, किसी घटना से दुख मिला, या जाड़ा आया तो बहुत ठंडी होने लगी, उष्ण आया तो बहुत गर्मी होने लगी। तो इन सब स्थितियों में जो धैर्य करने की सामर्थ्य है, उसे हम कहते हैं तितीक्षा। धैर्य रहने की जो सामर्थ्य है उसको हम कहते हैं तितीक्षा। अब इसके बाद तितिक्षा के बाद फिर आता है श्रद्धा। श्रद्धा क्या क्या अर्थ है? तो श्रद्धा का अर्थ है कि वेद वाक्यों में, वेदांत में, शास्त्र में और गुरु वाक्य में अगाध श्रद्धा होना ही जो है वो श्रद्धा कहलाती है। दरअसल जो वैदिक दर्शन है, जो वेद हैं या वेद उपनिषद हैं, तो वेद और उपनिषदों के प्रति इनको चूँकि आगम प्रमाण के अंतर्गत माना गया है और इन पे वैदिक दर्शन के अंतर्गत आने वाले जो भी हैं वो जरा भी प्रश्न नहीं उठाते। तो यहाँ श्रद्धा का अर्थ है कि जो वेद में लिखी गई बातें हैं, जो वैदिक सिद्धांत हैं, जो शास्त्रों में लिखी गई बातें हैं, छह शास्त्र हैं जिनको दर्शन कहते हैं, या गुरु का वाक्य है, तो इन पे अटल विश्वास रखना, इनके प्रति, इनके सिद्धांतों के प्रति अटूट श्रद्धा रखना, इसी को श्रद्धा बोलते हैं। समाधान, चित्त की एकाग्रता का नाम समाधान है। अभी क्या है, अभी हमारे चित्त में स्टेबिलिटी नहीं है और स्टेबिलिटी न होने के कारण हरदम भ्रम की स्थिति बनी रहती है कि बात क्या सत्य है कि ब्रह्म ही एकमात्र सत्ता है कि असत्य है, यह कैसे माना जाए। तो इस तरह के स्थितियां क्यों बनी रहती हैं? क्योंकि चित्त में एकाग्रता नहीं। तो समाधान का अर्थ क्या है? चित्त की एकाग्रता। तो चित्त की एकाग्रता का नाम समाधान है। ये एक तरह की समाधि ही है, समाधि के जस्ट बिफोर की स्थिति। तो ये छह अभ्यास कहो या छह स्थितियां कहो, जिनको षट संपत्ति के नाम से जाना जाता है, जो चतुरांग योग के अंतर्गत आने वाला भाग है। षट संपत्ति क्या है? चतुरांग का पार्ट है। और चतुरांग को जो यहाँ चतुष्टय साधन, चतुष्टय साधन यानी चार प्रकार के साधन, किसके? ज्ञान योग के। चतुरांग यहाँ नहीं है, चार प्रकार के साधन है, Sadhan Chatushtaya बोलते हैं। चतुरांग में आसन, प्राणायाम, मुद्राबंध और नादानुसंधान आता है, जो हठ प्रदीपिका का भाग है।
तो इस तरह से हमने षट संपत्ति के अंतर्गत सम, दम, उपरत, तितिक्षा, श्रद्धा और समाधान, ये चार चीजें देखें जो षट संपत्ति का भाग कहलाती है। अब इसके बाद आता है मुमुक्षत्व। मुमुक्षत्व तो ये मुमुक्षत्व क्या है? Sadhan Chatushtay का अंतिम भाग है मुमुक्षत्व। मुमुक्षत्व का अर्थ क्या होता है? मुमुक्षत्व का अर्थ होता है मोक्ष प्राप्ति की प्रबल इच्छा, बहुत ही प्रबल इच्छा। तो संसार की अनित्यता का ज्ञान हो जाने पर उत्पन्न वैराग्य के कारण मोक्ष रूपी अचय पद प्राप्त की जो उत्कट इच्छा है उसी को मुमुक्षत्व कहते हैं। यानी मोक्ष की इच्छा, मुमुक्ष क्या किसको कहते हैं? मोक्ष को कहते हैं। तो मोक्ष की जो प्रबल इच्छा है वो कब होगी? वो प्रबल इच्छा तब होगी जब बिल्कुल अनुभव के लेवल पे समझ में आ जाएगा कि यह संसार जो है वो अनित्य है, इस संसार में सुख की प्राप्ति नहीं हो सकती है। तो ये जब बिल्कुल दिमाग में ठीक से बैठ जाएगा, इसकी अनित्यता का हो जाए कि भाई ये सब क्या है, नित्य नहीं है, अनित्य है, तब जाकर के एक प्रबल उत्कंठा होगी मोक्ष पद की प्राप्ति की, उसी को मोक्ष कहा गया है। क्योंकि किसी व्यक्ति में कुछ पाने की योग्यता है या नहीं, ये सेकेंडरी प्रश्न है। पहले है कि वो चाहता है कि नहीं चाहता है, क्योंकि जो चाहेगा उसे उसकी इच्छा पूर्ण जरूर होगी और जो नहीं चाहेगा उसको वो मिलना भी नहीं। तो इच्छा जो है वो प्रत्येक उसके पीछे इच्छा जो है वो एक प्रबल कारक है, एक मुख्य कारण है। अब Sadhan Chatushtay जो बहिरंग योग है वो हो गए चारों, ये अंतरंग योग भी देख लेते हैं। दो चरण है, बहिरंग योग, अंतरंग, सॉरी बहिरंग साधन और अंतरंग साधन। तो बहिरंग साधन के अंतर्गत हमने चार चीज़ें देख ली। अब अंतरंग के अंतर्गत जो तीन चीज़ें हैं, श्रवण, मनन और निध्यासन। श्रवण का मतलब है गुरु मुख से तत्व ज्ञान अर्थात ब्रह्म के निश्चयात्मक संशयरहित ज्ञान का श्रवण करना, यानी बार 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 गुरु का उपदेश सुनना, गुरु के मुख श्री मुख से उपदेश सुनना क्या है, यही है श्रवण करना। देखिए किसी भी विषय, जैसे कहते हैं कि किसी ज्ञान किसका या उपदेश किसका सार्थक होता है, उपदेश सदैव उस व्यक्ति का सार्थक होता है जो व्यक्ति अपने अनुभव के लेवल पर बोलता है और वही बोलता है जो खुद करता है। ऐसा नहीं कि दूसरों को उपदेश देता है लेकिन उसके जीवन में वो चीज़ें नहीं। तो चूंकि गुरु जब और उसको बोलने से फिर क्या होता है, सामने वाला मोटिवेट होता है, सामने वाला में उस वस्तु या उस अचीवमेंट के लिए इच्छा जागृत होती है और फिर बार बार उसके कहने से वह इच्छा प्रबल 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 और प्रबलतम रूप धारण करती है। इसी को आधुनिक भाषा में, बोलचाल की भाषा में हम लोग क्या प्रयोग करते हैं, क्या कहते हैं? मोटिवेशन मोटिवेशन मोटिवेशन। तो motivation is a very important for any achievement. उसी को यहाँ कहा गया है कि जब आप गुरुमुख से बार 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 उसके महत्व को सुनते हैं, उसके महत्व को सुनते हैं, तो उसको प्राप्त करने की जो इच्छा है, इच्छा की जो प्रबलता है, जो उत्कंठता है, वो और बढ़ती जाती है, उसमें और प्रबलता आती जाती है। तो ये आपका श्रवण हो गया। मनन, ब्रह्मविद गुरु के मुख से ब्रह्म के विषय में श्रवण किए हुए विषयों को अंतःकरण से ठीक प्रकार से धारण कर लेना ही, सुनिश्चित कर लेना ही क्या है, मनन। यानी कि जो आपको गुरु मुख से या गुरु के द्वारा उपदेश में मिल रहा है, उसको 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 जो है उस पर चिंतन करना और उसको चिंतन करके अंतःकरण में ठीक ठीक से व्यवस्थित कर लेना, ठीक ठीक से प्रतिष्ठित कर लेना, ये क्या है, यह है मनन। और निधिध्यासन, निधिध्यासन का अर्थ है साक्षात्कार या अनुभूति। अनुभूति। शरीर से लेकर समस्त जड़ पर्यंत तक में भिन्नता की भावना का परित्याग करके एकमात्र ब्रह्म की अनुभूति करना निधिध्यासन की चरम परिणत है। यही ज्ञान योग की चरम उपलब्धि है अथवा परम लक्ष्य की प्राप्ति। तो ये पर्यावसान है अंतरंग योग का। क्या है अंतरंग योग, या सॉरी अंतरंग साधन का पर्यावसान है किसमें, ज्ञान योग में। ज्ञान योग का यहाँ लक्षण बताया गया है कि निधिध्यासन का अर्थ है साक्षात्कार या अनुभूति। तो यहाँ साक्षात्कार या अनुभूति किस रूप में होगी? साक्षात्कार या अनुभूति का अर्थ वही तत्वज्ञानी होता है। उस तत्व का साक्षात्कार कर लेना, उसको अनुभव कर लेना। तो अगर सांख्य योग में या दूसरे में साक्षात्कार होगा तो वहाँ वहाँ के तत्व का ज्ञान होगा। और इस परिप्रेक्ष्य में इस स्कूल के अनुसार तत्व ज्ञान जब होगा, जब योग की प्राप्ति होगी, ज्ञान योग की अवस्था आएगी, तो किस बात का ज्ञान होगा? इस बात का ज्ञान होगा कि इस जड़ में जितना कुछ भी हमें भिन्न भिन्न दिखाई पड़ रहा है कि ये गाड़ी है, ये घोड़ा है, ये हाथी है, रेलवे स्टेशन है, सिटी है, हवाई जहाज है, ये वास्तव में कुछ नहीं है, एकमात्र सत्ता है और उस सत्ता का नाम है ब्रह्म। तो एकमात्र ब्रह्म की सत्ता का जो सर्वत्र अनुभूति के लोग स्तर पर ज्ञान होता है, यही ज्ञान योग का चरम उत्कर्ष है। और जब ये ज्ञान होता है तभी सारी समस्याएँ समाप्त हो जाती हैं। न कोई किसी को मार रहा है, न कोई किसी को काट रहा है, न कोई किसी को पैदा कर रहा है, न कोई किसी से पैदा हो रहा है, न कोई किसी को अपमान कर रहा है, न, न कोई किसी को मान कर रहा है। यह सब एक ही ब्रह्म के रूप हैं जो नाना रूप में अभिव्यक्त हो रहा है। तो इस एकमात्र सत्ता का जब ज्ञान होता है तभी अंदर से आनंद की अनुभूति होती है और सारे कष्ट सदा सदा के लिए समाप्त होते हैं। यही तत्व ज्ञान है और यही ज्ञान योग है और इन साधनों के द्वारा उसको प्राप्त किया जा सकता है। आज हमने Sadhan Chatushtaya के अंतर्गत इनकी चर्चा की और ज्ञान योग के साधन और उनके चरण के स्तर पे भी चर्चा की। Sadhan Chatushtaya के चार भेद देखे और अंतरंग साधन के भी तीन भेद देखे, श्रवण, मनन और निध्यासन।
तो इस तरह से आज ये Sadhan Chatushtay ज्ञान योग के बाद का जो लेक्चर लेक्चर था Sadhan Chatushtay, वो यहाँ पर पूरा हो रहा है। आप लोगों को आज से संबंधित, इस क्लास से संबंधित क्वेश्चन है तो क्वेश्चन पूछ लें। और इसी के तुरंत बाद क्लास शुरू होगी बीएससी थर्ड ईयर की योग एंड हेल्थ करके है, yogic diet and common health जो आपका फर्स्ट पेपर है, उसी में सेकंड यूनिट का संभवतः ये सेकंड पॉइंट है। आज का टाइटल है योग एंड हेल्थ। तो एक इसी के बाद उसका लेक्चर होगा। इसके पहले अगर किसी कुछ क्वेश्चन है तो क्वेश्चन पूछ लें।